दोस्तों नमस्कार, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel mister SP point में। साथियों आज हम बीए द्वितीय वर्ष वालों के लिए डोमर का विकास मॉडल बताएंगे। इसके पहले हमने चौथे वीडियो में हमारा जो चौथा लेक्चर था उसका पार्ट वन में हमने जो हैरोड का मॉडल बताया था, हैरोड के आर्थिक समृद्धि का विकास मॉडल बताया था। आज हम विकास मॉडल बताएंगे, किसका? डोमर का। डोमर का विकास मॉडल बताएंगे, इसकी कुछ आलोचनाएं हैं उसको बताएंगे बहुत ही सरल शब्दों में और अच्छे से आप लोग को समझाएंगे। और जो बताएंगे इसकी सारी नोट्स हम अपने टेलीग्राम चैनल पर भेजेंगे, तो टेलीग्राम चैनल पर आप लोग ज्वाइन हो जाइए, हमारे डिस्क्रिप्शन में उसकी लिंक मिल जाएगी, या फिर टेलीग्राम पर जाकर हमारे चैनल का नाम सर्च करके वहाँ ज्वाइन कर लीजिए। तो चलिए साथियों वीडियो को शुरू करते हैं। जैसा कि आप लोग जानते हैं हम लगातार हर एक विषयों के BA2nd year वालों के लिए वीडियो अपलोड कर रहे हैं इस वक्त, और आ, कुछ कारणों वजह से कुछ कारणों से हम कुछ दिन से वीडियो लगभग चार पाँच दिन लगातार वीडियो मैंने अपलोड नहीं किया, उसके लिए क्षमा चाहता हूं साथियों, कुछ प्रॉब्लम होने की वजह से। लेकिन अब हमारा आज से लगातार वीडियो अपलोड होगा, इसके लिए आप लोग लगातार हमारे चैनल पर बने रहिए और वीडियो को पूरा देखिए ताकि आपको अच्छे से समझ में आ सके। चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो चलिए शुरू करते हैं। देखिए दोस्तों क्या है विकास का डोमर मॉडल। जो डोमर का विकास मॉडल है, विकास का डोमर मॉडल जो है इसको हम लोग जानेंगे ये क्या है, ये किसने इसका प्रतिपादन किया, इसकी जो व्याख्या है, इसकी विशेषताएं जो है, इसकी जो व्याख्या कैसे हुई है, पॉइंट बाय पॉइंट हम लोग इसको अच्छे से सीखेंगे और समझेंगे। आज आप लोगों को डोमर का विकास मॉडल समझने में थोड़ा सा भी ऐसा नहीं होगा कि हमको समझ में नहीं आया, बिल्कुल अच्छे से ध्यान दीजिए, बहुत अच्छे तरीके से आप समझ जाएंगे। Economics बहुत ही अच्छा है, बहुत इंटरेस्टिंग चैप्टर है, आप लोग बढ़िया से वीडियो देखिए और समझिए। तो देखिए डोमर का विकास मॉडल क्या है। डोमर का विकास मॉडल कीन्स की विचारधारा पर आधारित है। कीन्स की विचारधारा आप लोग जान जाइए कि कीन्स की जो विचारधारा, कीन्स का जो विकास का सिद्धांत है उसको जो ना पढ़ा हो, अभी इसके बाद हम ज़्यादा से ज़्यादा दो तीन दिन में उसका वीडियो मैं अपलोड करने वाला हूँ। कीन्स का सिद्धांत पे विस्तार पूर्वक व्याख्या करेंगे, कीन्स ने क्या कहा है अपनी बुक में, उनकी बुक के नाम आप लोग जानते होंगे। कीन्स की एक बहुत फेमस बुक है, उसकी कमेंट में मुझे उस बुक का नाम जरूर बताइएगा साथियों। और उस बुक के बारे में जो कीन्स ने बताया उस बुक के बारे में उसको बताएंगे, कीन्स की सारी बातें बताएंगे, कीन्स के सिद्धांत की पूरी बातें बताएंगे। और कीन्स के बारे में आपको पढ़ना बहुत ही ज़रूरी है। कीन्स कई जगह पर हस्तक्षेप करते हैं, कई लोगों के मॉडल में, कई लोगों के सिद्धांत में आलोचना करते हुए दिखेंगे आपको। कीन्स का नाम आप बहुत जानते होंगे, कीन्स बहुत फेमस अर्थशास्त्री हैं जो। देखिए डोमर का विकास मॉडल जो है कीन्स की विचारधारा पर आधारित है। कीन्स की विचारधारा हम वीडियो में बताएंगे, आप लोग मेरे वीडियो का इंतजार करिए, मैं बहुत जल्द उसको लाऊंगा। और जो कि उन्नीस सौ सैंतालीस में दिए थे, अमेरिकन Economics के रिव्यू ने प्रकाशित किया गया था इसको। और इस मॉडल का प्रमुख उद्देश्य था, ये जो विकास डोमर का विकास मॉडल है, इस मॉडल का प्रमुख जो उद्देश्य था कारकों का पता लगा, उन कारकों का पता लगाना जो व्यापार चक्र का उतार चढ़ाव लाते हैं। कहने का मतलब जो डोमर का विकास विकास का मॉडल है, इसका बस एक उद्देश्य है कि उन कारकों का पता लगाता है जो कि व्यापार चक्र का उतार चढ़ाव लाते हैं और ताकि अर्थव्यवस्था में स्थिरता क्या हो, बनाई रखी जा सके और अर्थव्यवस्था को ऊपर की ओर ले जा सके। कहने का मतलब जो डोमर का विकास मॉडल है, ये इनका मेन उद्देश्य जो होता है वे होता है उन कारकों का पता लगाना जिससे जो व्यापार का चक्र है, इस चक्र में उतार चढ़ाव कहाँ से आता है और इस अर्थव्यवस्था में स्थिरता कैसे बनाई जा रखी जा सके, इस पर इस मॉडल को निर्धारित किया गया है और इसी पे ये काम करता है अर्थव्यवस्था को ऊपर की ओर ले जाने के लिए डोमर का विकास मॉडल, इसीलिए इनका विकास मॉडल नाम दिया गया है। अब देखिए इसमें क्या है, उनके अनुसार क्या है, पूंजीवादी जो अर्थव्यवस्था होते हैं, जो पूंजीवादी, मैंने एक वीडियो में अच्छे से बताया है आपको पूंजीवादी अर्थव्यवस्था क्या है, ये आप लोगों को जनरली आप लोगों को मालूम होना चाहिए। पूंजीवादी, समाजवादी और मिश्रित अर्थव्यवस्था, जितनी प्रकार की अर्थव्यवस्थाएं होती हैं ये आप लोग जरूर इसको समझ लीजिए। यदि आप लोगों को इन पूंजीवादी अर्थव्यवस्था और जो ये अर्थव्यवस्था है, कौन कौन सी अर्थव्यवस्था होती है, पूंजीवादी, समाजवादी, मिश्रित अर्थव्यवस्था, हाँ, इस सब अर्थव्यवस्था के ऊपर मैं एक वीडियो बना दूंगा। आप लोगों का अगर अच्छा मत रहा कि हाँ मुझे ये चीज़ समझना है, बेसिक चीज़, तो उस पर मैंने वीडियो बना दूंगा। आप लोग ज़रा हमको बस कमेंट बॉक्स में आप अपनी प्रतिक्रिया जरूर दिया करिए। तो देखिए क्या है कि उनके अनुसार, डोमर के अनुसार जो पूंजीवादी अर्थव्यवस्था उसमें सदैव ऊपर की ओर ले जाने वाला व्यवहार नहीं होता है। कहने का मतलब पूंजीवादी अर्थव्यवस्था में सदैव ऊपर की ओर ले जाने के लिए जो उसका व्यवहार होता है वो नहीं होता है। अतः डोमर का विकास मॉडल प्रमुख रूप से वृद्धि से संबंधित है। कहने का मतलब इनके अनुसार कहा जाता है पूंजीवादी अर्थव्यवस्था में हमेशा ऊपर की ओर ले जाने की व्यवहार नहीं होता। अतः डोमर का जो विकास मॉडल है, मैं जिस डोमर के विकास मॉडल पर बात कर रहा हूँ, ये मॉडल के जो संबंधित है ये विकास से संबंधित है। ऐसा क्वेश्चन आता है, ऑप्शन ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन आ जाता है कि डोमर का विकास मॉडल किससे संबंधित है। तो ये आप लोग जरूर याद रखिए कि जो डोमर का विकास मॉडल है ये विकास से संबंधित, अर्थात प्रमुख रूप से वृद्धि से संबंधित है। विकास मॉडल प्रमुख रूप से वृद्धि से संबंधित है और इसकी जो सम सामयिकी है, जो सामयिकी है, इसका उतार चढ़ाव का गौण स्थान है। समझ गए, इसको आप लोग अच्छे से ध्यान दीजिए। अब देखिए डोमर के अनुसार निवेश की अर्थव्यवस्था में दो कार्य होते हैं। डोमर जो है इनके अनुसार निवेश जो होता है, जो हम लोग इन्वेस्ट करते हैं, उसका क्या होता है, अर्थव्यवस्था में दो कार्य होते हैं, जैसे आय में वृद्धि, उत्पादन क्षमता में वृद्धि। अब इस पर विस्तार पूर्वक अभी हम बात करेंगे आय में वृद्धि कैसे होगी और उत्पादन में, सम, उत्पादन जो क्षमता होती है उसमें वृद्धि किस प्रकार की जाएगी। देखिए क्या है, यहाँ डोमर कहते हैं कि डोमर ने अपने मॉडल में यह स्पष्ट करने का प्रयास किया है, जो डोमर का विकास मॉडल है इसमें डोमर ने यह स्पष्ट करने का प्रयास किया है कि अर्थव्यवस्था में पूर्ण रोजगार बनाए रखने के लिए निवेश दर क्या होती है, क्या होनी चाहिए, यही इन्होंने बताया है, यही बताया है। आप लोग पॉइंट समझिए, यहाँ पे आपको बहुत ध्यान समझिए। डोमर अपने विकास मॉडल में यह स्पष्ट करने का प्रयास किया है कि अर्थव्यवस्था जो होती है उसमें पूर्ण रोजगार, यहाँ पूर्ण रोजगार बनाए रखने की निवेश दर क्या होनी चाहिए।
जिससे पूर्ण रोजगार रहे अर्थव्यवस्था में, ताकि आय में वृद्धि, उत्पादन क्षमता दोनों में समान वृद्धि हो सके। वृद्धि क्या हो, समान हो सके। किस प्रकार निवेश किया जाए कि पूर्ण रोजगार की स्थिति आ सके, और निवेश में जो निवेश जब अच्छे से किया जाएगा तो आय जो होगी, आय में की वृद्धि और उत्पादन क्षमता में वृद्धि दोनों समान वृद्धि हो, समान प्रकार से वृद्धि हो। यही डोमर ने इसी पर बात किया है, स्पष्ट किया है, इसी अर्थव्यवस्था के ऊपर फोकस किया है, कह सकते हैं आप। तो इसको आप जरा बहुत ध्यान समझिए साथियों, मैं बहुत प्रयास कर रहा हूँ आपको अच्छे समझाने की, तो आप लोग बस मेरी बातों को ध्यान से सुनिए, लेक्चर को पूरा देखा करिए, अच्छे समझिए। अगर ना समझ पाते हो तो आप अगले जो जो भी टॉपिक आपको नहीं समझ में आता, पर्सनली मैंने अपने सोशल मीडिया पे मुझसे कांटेक्ट करने का हमने दे दिया है डिस्क्रिप्शन में, मेरे टेलीग्राम चैनल पे आप मुझसे मिल सकते हैं, तो वहाँ से मुझे आप पता कर सकते हैं। आपको कुछ भी कन्फ्यूजन डायरेक्ट मैं आपका सोल्यूशन दे दूंगा। तो देखिए, डोमर के अनुसार यह संभव है कि निवेश से उत्पादन क्षमता बढ़ जाने पर आय में वृद्धि ना हो तो क्या होगा। देखिए फिर से एक बार समझिए क्या है, डोमर के अनुसार यह संभव है कि निवेश से क्षमता जो होती है, निवेश से उत्पादन क्षमता में बढ़ जाने पर, जब निवेश आप करेंगे, ज़्यादा इन्वेस्ट करेंगे तो जो उत्पादन की क्षमता बढ़ जाने पर भी आय में वृद्धि ना हो तो ऐसी स्थिति में क्या होता है। जैसे आप समझिए, डोमर क्या कहते हैं कि अगर आप इन्वेस्ट कर दिए, निवेश कर दिए और आपकी उत्पादन में तब भी वृद्धि ना हो, आय में वृद्धि ना हो, उत्पादन वृद्धि होने के बावजूद भी, तो आ, क्या होगा, ऐसी स्थिति में अधिक उत्पादन वाली वस्तुओं की मांग ना होने से पूंजीगत जो साधन होते हैं अन्य साधनों को पूर्ण उपयोग नहीं हो पाएगा। अतः पूर्ण रोजगार की स्थिति बनाए रखने के लिए उत्पादन क्षमता बराबर ही वास्तविक आय में सृजन होना चाहिए। देखिए, जब आप किसी चीज़ का प्रोडक्शन करते हैं, उत्पादन करते हैं, जिस प्रकार से उस प्रोडक्शन की क्षमता जो वृद्धि होती है उसी प्रकार से उसका क्या होना चाहिए, आय का सृजन होना चाहिए। और आपको इनकम जो होनी चाहिए पूंजीगत साधनों में आपको इन्वेस्ट जिस प्रकार किया जाए उस प्रकार से आपको आय प्राप्त होनी चाहिए, तभी जाके इसका एक पूर्ण रोजगार बन पाएगा। पूर्ण रोजगार की स्थिति बनाए रखने के लिए क्या होगी, उत्पादन क्षमता बराबर होनी चाहिए, वास्तविक आय का सृजन होना चाहिए। यदि नहीं होगा तो क्या होगा, हमारी अर्थव्यवस्था में पूर्ण रोजगार की स्थिति नहीं बन पाएगी। यहाँ पे विकास का जो मॉडल है डोमर का, ये यही इस जगह पे हर जगह पे यही बताते हैं कि पूर्ण रोजगार की स्थिति कैसे बनाई जा सके और वृद्धि कैसे की जा सके किसी भी अर्थव्यवस्था में जो अर्थव्यवस्था होती है। तो देखिए, ऐसी उत्पादन वस्तुओं को होने से पूंजीगत साधनों में पूर्ण रोजगार नहीं हो पाएगा, पूर्ण उपयोग नहीं हो पाएगा। यही चीज़ कहते हैं किस प्रकार से इनका सिद्धांत इसी पर आधारित है। साथियों जरा आप लोग अच्छे समझने का प्रयास करिए। हम अब देखिए डोमर का जो मॉडल थी इसकी व्याख्या, डोमर के मॉडल की व्याख्या की गई है। कुछ पॉइंट देखते हैं, कुछ बिंदु देखते हैं हम। पहला क्या है, डोमर के अनुसार क्या है, डोमर के अनुसार किसी अर्थव्यवस्था में, देखिए डोमर के अर्थ अनुसार किसी अर्थव्यवस्था में उत्पादन क्षमता में वृद्धि को ज्ञात करने के लिए निवेशी मात्रा जो है इन्वेस्टमेंट आई, निवेशी मात्रा को उसकी संभावित औसत उत्पादकता से गुणा करते हैं। एक बार समझिए, यहाँ पे एक फॉर्मूला बनेगा अभी आपको देखने को मिलेगा। क्या है, कि जो डोमर है, डोमर के अनुसार अर्थव्यवस्था में उत्पादन क्षमता में वृद्धि को ज्ञात करने के लिए निवेशी की मात्रा में क्या होगा, उसकी संभावित औसत उत्पादकता से गुणा करते हैं। कैसे, देखिए यहाँ पे फार्मूला आपको रेड पेन से लिखा मिल जाएगा। क्या है, उत्पादन में वृद्धि, क्या है साथियों, उत्पादन में, उत्पादन क्षमता में वृद्धि और क्या है, निवेश मात्रा के, निवेश मात्रा गुणे क्या है, उत्पादकता। साथियों उत्पादन क्षमता में वृद्धि इक्वल टू निवेश की मात्रा इंटू निवेश की उत्पादकता। ये है इनका एक फार्मूला जिससे आप पता लगा सकते हैं कि अर्थव्यवस्था में उत्पादन की क्षमता में वृद्धि ज्ञात किया जा सकता है इसी जरिए। और देखिए आगे, आगे क्या है, एक है ये देखिए पॉइंट नंबर टू में क्या कहा गया है, कहा गया इनकी व्याख्या में कि अर्थव्यवस्था में उत्पादन क्षमता में वृद्धि से जो आय सृजन किया जाता है, जो आय सृजन होता है वह मांग उत्पन्न करता है, और जब मांग उत्पन्न करता है तो आय में परिवर्तन निवेश की दर, निवेश की दर में परिवर्तन का गुणक पर निर्भर करता है। कहने का मतलब यहाँ पे बताते हैं, एक मिनट साथियों, यहाँ पे वीडियो थोड़ा देखिए साथियों, थोड़ा वीडियो बैक हो गया था यहाँ पे स्क्रीन से, तो उसके लिए आप लोग परेशान ना होइए, एकदम नॉर्मल है। क्या है कि जो ये अर्थव्यवस्था में हमने बताया कि इनकी जो अर्थव्यवस्था में उत्पादन क्षमता में वृद्धि के लिए जो आय का सृजन होता है वह मांग उत्पन्न करता है। जब आय का सृजन होगा तो मांग उत्पन्न होगा, और जब आय में परिवर्तन निवेश की दर होगी, जब आय में परिवर्तन होगा निवेश की दर क्या होगी, निवेश की दर में भी परिवर्तन होगा, और जब निवेश की, निवेश की दर में परिवर्तन होगा, कहने का मतलब उसके गुणक पर निर्भर करता है आय क्या और निवेश के ऊपर। ये कहते हैं इसकी एक प्रमुख व्याख्या। देखिए साथियों अब क्या है, तीसरा व्याख्या देखते हैं डोमर के मॉडल की। डोमर का जो ये विकास मॉडल, इसकी तीसरी व्याख्या क्या है, यदि अर्थव्यवस्था में पूर्ण रोजगार को बनाए रखना है तो उत्पादन क्षमता में समान आय में वृद्धि होनी चाहिए। क्या है साथियों, यदि किसी अर्थव्यवस्था में पूर्ण रोजगार, ये पूर्ण रोजगार की बात कर रहे हैं और वृद्धि की बात कर रहे हैं, विकास की बात कर रहे हैं, विकास मॉडल है ये इनका डोमर का, तो ये कहते हैं अर्थव्यवस्था में पूर्ण रोजगार बनाए रखना है तो उत्पादन क्षमता में समान जो आय में वृद्धि होनी चाहिए। अर्थात निष्कर्ष रूप से हम कह सकते हैं कि यदि अर्थव्यवस्था में पूर्ण रोजगार को बनाए रखना है तो उत्पादन क्षमता में वृद्धि के बराबर आय में वृद्धि होनी चाहिए। जिस प्रकार उत्पादन क्षमता में वृद्धि होगी उसी प्रकार आय में वृद्धि होनी चाहिए, और तभी यह संभव होगा कि निवेश की वृद्धि में जो निवेश वृद्धि की वार्षिक सापेक्ष दर है, बचत अनुपात को पूंजी उत्पाद जो अनुपात है इसके अनुपात के गुणा के बराबर हो सके। कहने का मतलब जो जिस प्रकार से निवेश हो और जिस प्रकार के हमारा उत्पादन हो, इन दोनों के गुणा जो है हमारे आय के बराबर हो। ये इस तीसरे व्याख्या से हमको पता चलता है। फिर से एक बार समझ लीजिए, पहला तीसरा व्याख्या क्या है, यदि ये सब आपको एग्जाम में लिखना होगा, बहुत विस्तार पूर्वक मांगता है, कुछ व्याख्या दीजिए, कुछ विशेषताएं दीजिए डोमर के प्रभाव का, इनके मॉडल का। तो यदि अर्थव्यवस्था में पूर्ण रोजगार बनाए रखना है तो उत्पादन क्षमता के समान आय में वृद्धि होनी चाहिए। बस इतना ही आप लोग समझ लीजिए, बस आपको पूरा अच्छे से समझ में आ जाएगा। तो चलिए आगे और देखते हैं कुछ पॉइंट इसके बारे में।
देखिए साथियों, यहाँ क्या है, डोमर के विकास मॉडल में, ये देखिए पॉइंट है, डोमर के विकास मॉडल में संतुलन में परिवर्तन होने पर अर्थव्यवस्था में ऊपर या नीचे की ओर संचयी प्रभाव पड़ेगा। फिर से एक बार समझ लीजिए, डोमर के जो विकास मॉडल है इसमें विशेषताओं पर बात कर रहे हैं, संतुलन में परिवर्तन होने पर अर्थव्यवस्था में ऊपर नीचे की ओर संचयी प्रभाव होता है। कहने का मतलब जब किसी अर्थव्यवस्था में संतुलन में परिवर्तन होगा, कोई संतुलन स्थिरता में परिवर्तन होगा तो ऊपर नीचे की ओर संचयी प्रभाव पड़ेगा ही। आप लोग इतना अपना मोटा मोटा दिमाग में समझ लीजिए कि जब किसी अर्थव्यवस्था में डोमर के मॉडल के अनुसार संतुलन में परिवर्तन होगा तो अर्थव्यवस्था में ऊपर नीचे की ओर संचयी प्रभाव पड़ेगा, बस इतना। और है यदि किसी यदि निवेश उत्पादन में क्षमता में यदि निवेश उत्पादन क्षमता की तुलना में आय में अधिक वृद्धि हो तो किसी आय में अधिक वृद्धि होती है निवेश के उपरांत उत्पादन क्षमता की तुलना में, तो उत्पादन साधनों में सापेक्षित कमी के कारण निवेश में वृद्धि क्या होगी, निवेश में वृद्धि की जो और संचयी प्रभाव पड़ता है उसमें पहले बताया है, लेकिन इसमें होगी क्यों, क्योंकि देखिए यदि निवेश उत्पादन क्षमता में तुलना में आय में वृद्धि अधिक हो गई, कहने का मतलब फिर से एक बार समझिए साथियों, आप लोगों को मैं समझाने का प्रयास बार बार कर रहा हूँ किस तरीके से आप समझ लीजिए बस, क्योंकि समझना यहाँ पे फोकस और एक बार पढ़ के जाएंगे आपको फिर से दिमाग में उतर जाता है। तो देखिए निवेश क्या है, यदि निवेश उत्पादन क्षमता की तुलना में, निवेश उत्पादन क्षमता की तुलना में क्या है, आय में वृद्धि होती है तो उत्पादन के साधनों में सापेक्षित कमी के कारण निवेश में वृद्धि जो वृद्धि होती है होगी, जो आय की वृद्धि करेगा। कहने मतलब जो इसके निवेश में वृद्धि होगी वही वृद्धि करेगा किसमें, आय में, बस इतना समझिए। देखिए कुछ और पॉइंट देखते हैं, एक पॉइंट और है विशेषताओं में, कह रहा है यहाँ पे यदि क्या है, यदि किसी अर्थ विपरीत मतलब अगर विपरीत निवेश किया जाए, यदि यह किसी विपरीत अगर निवेश के व्यय में वृद्धि उत्पादन क्षमता के सृजन में तुलना कम हो, कहने का मतलब इसके विपरीत जो हमने बताया वृद्धि करेगा आय में, इसके विपरीत इसके विपरीत अगर निवेश और आय में वृद्धि उत्पादन क्षमता सृजन की तुलना में कम हो तो उत्पादन साधनों की सापेक्षित अधिकतम निवेश घटेगा, जो आय में कमी करेगा और आय में कमी का चक्र चलता रहेगा। ये इसकी प्रमुख विशेषता है। तो और क्या है आगे देखिए।
देखिए साथियों, बस यहाँ पे हमने आपको डोमर का जो मॉडल था, विकास मॉडल, उसमें हमने पहले बताया डोमर का विकास मॉडल क्या है और डोमर के विकास मॉडल की व्याख्या क्या है और उसकी विशेषताओं पे मैंने बहुत की, बात किया कुछ पॉइंट पे। अब आलोचनाओं की बात करते हैं। डोमर के विकास मॉडल मॉडल की आलोचना कौन कौन किया है, कैसे किया है, अब हम लोग यहाँ देखेंगे। तो क्या है,
पहली आलोचनाओं में देखिए क्या है, पूंजी और औसत उत्पादकता को ज्ञात करना कठिन। यहाँ पे डोमर क्या कहते हैं कि पूंजी और औसत उत्पादकता ज्ञात किया जा सकता है। मैंने उनकी विशेषताओं में बताया है किस प्रकार से औसत उत्पादकता ज्ञात की जाए, व्याख्या में बताया है। लेकिन यहाँ आलोचना कर रहे हैं कि पूंजी की औसत जो उत्पादकता है ज्ञात करना कठिन है, वहाँ डोमर बताए हैं नहीं ज्ञात किया जा सकता है। आलोचना पहली आलोचना। और दूसरा पॉइंट क्या है, बंद अर्थव्यवस्था की अवास्तविक मान्यता है, अवास्तविक मान्यता है किसकी, बंद अर्थव्यवस्था का, जो कि ये वास्तविक अर्थव्यवस्था मतलब वास्तविक मान्यता बताते हैं। और कीमत स्तर स्थिर नहीं होगा, इन्होंने बताया है कोई भी कीमत स्तर स्थिर होता है, मैंने स्थिर की बात की थी। और सरकार की भूमिका की अपेक्षा, कहने का मतलब सरकार की भूमिका की अपेक्षा ये जो बताए हैं वे बिल्कुल नहीं होगा। इनकी जो आ, क्या है, जो विकास मॉडल है उसकी आलोचनाएं हैं, कुछ पॉइंट हैं। और क्या है, पूर्ण रोजगार दर तथा उत्पादन क्षमता में जो पूर्ण उपयोग होता है, उपयोग की दर में भेद नहीं है।
कहने मतलब पूर्ण रोजगार तथा उत्पादन क्षमता के पूर्ण उपयोग में, उस उपयोग के दर में कोई भी भेद नहीं है, जो कि वे भेद बताते हैं।
मैंने पूरा बताया, आप लोग अच्छे समझोगे तो ज़रूर समझ रहे होंगे इसकी आलोचनाओं में क्या गड़बड़ी की गई है। और नियमित विकास का उल्लेख नहीं है, जो नियमित विकास करता है उन्होंने बताया कि नियमित नियमित संतुलन बना रहा तो विकास करता जाएगा और ये हमेशा होता रहेगा, ये नियमित नहीं होगा, ये इनकी आलोचनाएँ हैं। और नियमित विकास का उल्लेख नहीं है। आप लोग एग्जाम में इसी तरीके से लिखेंगे, आलोचनाओं का अलग अलग हेडिंग डाल के लिखेंगे, पूरा पूरा नंबर पाएंगे आप लोग, जान लीजिए। और क्या है, अवास्तविक मान्यताएं नहीं है। दीर्घकाल में बचत प्रवृत्ति की पूंजी जो है वे अनुपात स्थिर नहीं रहते हैं। और इन्होंने बताया कि दीर्घकाल तक जो बचत की प्रवृत्ति है वे पूंजी अनुपात में स्थिर रहता है। ये सब इनकी प्रमुख आलोचनाएं हो गई। आशा है कि आज आप लोगों बहुत अच्छे तरीके से विकास जो डोमर का विकास मॉडल है उसको समझ गए होंगे। मैंने हैरोड का समृद्धि का विकास मॉडल बताया था इसके पहले वीडियो में, आज ये बताया है। तो आप लोग विकास मॉडल हैरोड का और डोमर का दोनों का विकास मॉडल पढ़ चुके हैं साथियों। आशा है कि आपको बहुत अच्छे तरीके से समझ में आया होगा। इसके नोट्स मैं टेलीग्राम चैनल पर भेज दूंगा, जो मैंने जिस नोट से पढ़ाया है। साथियों वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करिए, कमेंट करिए, लाइक करिए, कमेंट करिए और शेयर करना ना भूलें साथियों। बहुत बहुत धन्यवाद वीडियो देखने के लिए। लगातार हमारे चैनल पर बने रहिए और लगातार वीडियो अपलोड हम करेंगे आप लोगों के लिए। आप लोग निश्चिंत रहेंगे। जैसा कि बहुत सारे लोगों को कमेंट आ रहा था कि आप वीडियो अपलोड करना बंद कर दिए थे, बस दो चार दिन की समस्या थी, आप हम आपके लिए लगातार वीडियो अपलोड करेंगे, आप लोग निश्चिंत रहिए, ठीक है। बहुत बहुत धन्यवाद।